नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ साक्षी जोशी और अब मैं आपको इस वक्त बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर, कोर्ट रूम के अंदर क्या-क्या चल रहा है, एक-एक बात आपको अब बताने जा रही हूँ। मुकुल रोहतगी ने कहा कि ये सब कुछ शुरू कब हुआ और कैसे हुआ, तो उन्होंने कहा कि दो अक्टूबर की बात है और ए वन, ए वन उन्होंने आर्यन खान के लिए, अपने क्लाइंट के लिए कहा है। वो कोई कस्टमर नहीं था, वो सिर्फ इनवाइट किया गया था एक स्पेशल गेस्ट के तौर पे, और उनको इनवाइट करने वाला शख्स कौन था? प्रतीक गाबा, जो कि एक इवेंट मैनेजर के तौर पर एक्ट कर रहा था। देख, तो रोहतगी ने आगे कहा कि गाबा जो है वो सिर्फ आ, खान को यानी आर्यन खान को जानते थे और मर्चेंट को यानी अब्बास मर्चेंट को जानते थे। तो वो जो एडवर्टाइजमेंट दिया गया उनके इवेंट मैनेजर के तौर पर, तो ये लोग वहां पर आफ्टरनून में, दोपहर में पहुंच गए दो अक्टूबर को। हाँ, यानी मुकुल रोहतगी ने आगे कहा कि एनसीबी वहां पर पहले से ही मौजूद थी अच्छी खासी स्ट्रेंथ में टर्मिनल पर, और उनके पास कुछ तो इंफॉर्मेशन थी। तो वो कहते हैं कि मेरे क्लाइंट यानी कि आर्यन खान और अरबाज जो है उनको एप्रीहेंड किया गया, वो शिप पर बोर्ड कर पाते उससे भी पहले उनको पकड़ लिया गया वहां पे। अब मुकुल रोहतगी कहते हैं कि कुछ भी मेरे क्लाइंट यानी आर्यन खान ए वन जो उनके क्लाइंट है उनके पास से कुछ भी रिकवर नहीं हुआ, उनके पास कुछ भी शो करने के लिए नहीं है कि उसने कुछ कंज्यूम किया हो यानी लिया हो। साथ ही मुकुल रोहतगी कहते हैं कि there was no occasion to arrest my client, मतलब ऐसी कोई ओकेजन ही नहीं थी कि मेरे क्लाइंट को अरेस्ट करना पड़ता, मेरे क्लाइंट को अरेस्ट करने की कोई जरूरत ही नहीं थी। ये शॉर्ट एंड सिंपल बात मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ। तो मुकुल रोहतगी ने कहा, और फिर उनको अरेस्ट कब किया गया? तीन अक्टूबर को उनका स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया गया था। तो कोर्ट ने फिर काउंटर क्वेश्चन के तौर पर पूछा कि तीन अक्टूबर को किया अरेस्ट, तो उन्होंने कहा जी हाँ, तीन अक्टूबर को अरेस्ट किया गया। मुकुल रोहतगी आगे हाईलाइट करते हैं कि कोई रिकवरी नहीं हुई आर्यन खान से, उन्होंने कुछ भी कंज्यूम नहीं किया था और कोई मेडिकल टेस्ट भी नहीं कराया गया है आर्यन खान का। तो मुकुल रोहतगी कहते हैं कि we have raised the question in several petitions, हमने कई सारी याचिकाएं दायर की हैं और हमने ये सभी सवाल उसमें उठाए हैं that even though these officers are not police officers, कि ये जो ऑफिसर्स हैं जो एनसीबी के हैं, ये क्योंकि कोई पुलिस ऑफिसर्स तो नहीं है और इनके पुलिस ऑफिसर ना होते हुए भी ये पुलिस की पावर एक्सरसाइज करते हैं। So they say they have the power to arrest, तो वो ये कहते हैं कि इनके पास अरेस्ट करने की पावर है, but otherwise say they are not police officers. और फिर फिर कभी कभार कहते हैं कि ये पुलिस ऑफिसर्स नहीं है। तो मुकुल रोहतगी ने इस बात को वहां पर रखा कि ऐसा क्यों है कि जब अरेस्ट करने की बात आती है तब ये पुलिस ऑफिसर वाली पावर में आ जाते हैं और वैसे बाकी समय पर ये पुलिस ऑफिसर की पावर में नहीं है? ये मैं आपको बताती हूँ, आगे लाइव लॉ ने बताया हुआ है कि आखिर इसका हवाला उन्होंने क्यों दिया है। एक केस हुआ था, एक केस था पिछले साल ही, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी उसमें, उस केस का नाम था तूफान सिंह केस, जिसमें कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि एनडीपीएस के जो अधिकारी होते हैं वो पुलिस ऑफिसर ही हैं और इसीलिए कोई भी कन्फेशन, कोई भी स्टेटमेंट उनके सामने जब दिया जाएगा तो वो कोर्ट में सबूत के तौर पर इनएडमिसिबल होगा, यानी माना नहीं जाएगा। आपको पता ही है कि पुलिस के सामने दिया हुआ कोई भी बयान नहीं मान्य होता है जब तक कि वही बयान मैजिस्ट्रेट के सामने ना दिया जाए। तो इसीलिए इनके कहने का मतलब, मुकुल रोहतगी का कहने का मतलब यही था, अरेस्ट करने के नाम पर तो आप पुलिस ऑफिसर हो जाते हैं, लेकिन जब आपको कन्फेशनल स्टेटमेंट वगैरह लेना है तब आप पुलिस ऑफिसर नहीं बनना चाहते, क्योंकि जब आप पुलिस ऑफिसर बन जाएंगे तो आपके सामने दिया हुआ कोई भी स्टेटमेंट जो है वो मान्य नहीं होगा ना, तो अपने हिसाब से नहीं बन सकते। This is what he meant by mentioning this case. तो मुकुल रोहतगी ने आगे कहा, since there is no recovery और consumption I am wrongly arrested. क्योंकि मेरे पास से कोई रिकवरी नहीं है और मैंने कंज्यूम भी नहीं किया तो मुझे गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया है। तो वो कह रहे कि मेरे खिलाफ ये केस ये कर रहे हैं कि क्योंकि मैं अरबाज मर्चेंट के साथ था और क्योंकि मुझे ये पता था कि अरबाज मर्चेंट के पास कॉन्ट्राबैंड है, इस वजह से ये मुझे गिल्टी होल्ड कर रहे हैं। मुकुल रोहतगी ने कहा कि conscious possession is what is under my control and knowledge. If I am driving the car and something is in the car, there could be conscious possession. तो अगर मैं कोई कॉन्शियस पोजेशन ये हुआ कि अगर वो मेरे कंट्रोल में है, अगर अरबाज मर्चेंट के पास कोई चीज है, मुझे भले ही पता है, लेकिन वो उसके कॉन्शियस कंट्रोल में है, तो वो मैं उसके लिए कैसे जिम्मेदार हूं। मुकुल रोहतगी कहते हैं my case is that there is no conscious possession at all, लेकिन मेरे केस में तो कोई भी कॉन्शियस पोजेशन ही नहीं है, मेरे पास तो नहीं है। What somebody else had in their shoe is not my concern. किसी दूसरे के जूते में क्या है छुपा हुआ या किसी के जूते में क्या है, उससे मेरा लेना देना कैसे हो सकता है, वो मेरा कंसर्न नहीं है ना। That can not be my conscious possession. तो इसलिए उसको मेरा कॉन्शियस पोजेशन कहकर आप मुझे आ, बेल देने से मना नहीं कर सकते। फिर आगे वो कहते हैं कि even if conscious possession is taken, the maximum he can he can be charged with is one year for the six grams. तो कहते हैं अगर मान लीजिए आप उसमें भी अगर आप मुझ पे कॉन्शियस पोजेशन, आप मेरी बात नहीं मान रहे और आप तब भी मुझ पे अरबाज मर्चेंट के जूते में कॉन्ट्राबैंड होने की वजह से मेरे ऊपर कॉन्शियस पोजेशन का आरोप आप लगाकर मुझे गिल्टी होल्ड कर देते हैं, तो भी छह ग्राम के लिए मुझे एक साल की सजा मिलनी चाहिए। उसमें उन्होंने कहा कि so I am not charged under 27 A, इसका मतलब एनडीपीएस का एक्ट 27 ए जिसके दुरुपयोग की बात लगातार हो रही है कि उसके अंडर ही लोगों को जो है फ्रेम करने की कोशिश होती है और वो थोड़ा सबसे स्ट्रिंजेंट वही है, उस 27 ए के अंडर मैं नहीं आता हूं, but they are charging me with conspiracy, लेकिन वो लोग मुझे, ये लोग मुझे साजिश रचने का आरोप मेरे ऊपर मढ़ रहे हैं।
आगे वो कहते हैं कि व्हाट्सएप चैट रिकवर की गई है मेरे फोन से, वो ऑन रिकॉर्ड नहीं है पर सिर्फ उनको साइट किया गया है। None of those chats relate to the cruise party. तो क्रूज पार्टी से उन किसी भी चैट्स का कोई लेना देना नहीं था। रोहतगी आगे कहते हैं कि वो कोई भी जो चैट्स थी, none of those chats have anything to do with the onset of the saga. ये सब कुछ जो हुआ है और क्रूज पार्टी हुई है, इससे कोई लेना देना किसी भी व्हाट्सएप चैट का नहीं है, क्योंकि आपने भी देखा होगा जो मेन uh, जो मेन स्ट्रीम मीडिया जो दिखा रहा है जिन चैट्स को, वो 2019 की कुछ चैट्स हैं। The chats will have to be tested at the time of trial. जब ट्रायल शुरू होगा तब उन चैट्स की मान्यता चेक की जाएगी और कितनी उसमें ऑथेंटिसिटी है वो सब देखा जाएगा। But to use a general phrase of conspiracy there is nothing. लेकिन अगर एक जनरल सा फ्रेज मेरे खिलाफ यूज किया जाए कि जी साजिश रची गई है, तो वो उसको साबित करने के लिए इस वक्त कुछ भी नहीं है। अगर यहाँ पर ऐसा कुछ प्लान था भी मान लीजिए तो वो तो अबॉर्ट हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, हुआ ही नहीं, क्योंकि उससे पहले जैसे उन्होंने शुरुआत में बताया कि पकड़ लिया था। They were arrested before, the penalty is of consumption. तो इसका मतलब आपने अरेस्ट किया ये सोचते हुए कि वहां पर कुछ होगा और हम कंज्यूम करेंगे और हमने प्लान किया है, लेकिन वो प्लान तो नहीं हो पाया क्योंकि आपने पहले अरेस्ट कर दिया। तो आपने आरोप किस चीज का लगाया? कंजम्पशन का। लेकिन कंज्यूम मैंने कहाँ किया? मेरे क्लाइंट ने तो कंज्यूम नहीं किया, ये कह रहे हैं मुकुल रोहतगी आर्यन खान के लिए। तो possession of somebody else can not be my possession unless there is control and knowledge. तो किसी और के अंडर अगर कोई चीज है, किसी और के पोजेशन में अगर कोई चीज है और उस पोजेशन को आप मेरा पोजेशन नहीं बता सकते, ये नहीं कह सकते कि जी वो उसके पास है तो वो जी मेरे पास भी है और मेरे कंट्रोल और नॉलेज में भी है। तो मेरे खिलाफ कोई भी केस नहीं है, ना ही कंजम्पशन का है और ना ही खरीदने और बेचने या फिर कंज्यूम करने का है। तो ये उन्होंने सारी बातें कही हैं। Rohatgi now cites the judgment of Supreme Court Ragini Dwivedi versus State of Karnataka. ये एक केस अब उन्होंने साइट किया है रोहतगी ने, जो कि है judgment of Supreme Court Ragini Dwivedi versus State of Karnataka. अब कल फिर इस पर सुनवाई होगी और जब सुनवाई होगी तो फिर आगे बढ़ेगा मामला, फिर NCB का भी आपको जो पक्ष है वो आपको सुनने को मिलेगा। तो कल भी मैं आपके सामने फिर लाइव आऊंगी, फिर मैं आपको इसी तरह से सारी की सारी बात बताऊंगी। लेकिन जाते जाते मैं आप सब लोगों से कहना चाहती हूँ, आप लोगों का सपोर्ट ही हमको मदद करता है। आप लोग जब हमारे साथ जुड़ते हैं, आप जब मेरे वीडियो शेयर करते हैं, आप जब मेरी तारीफ भी करते हैं, आप जब मुझे क्रिटिसाइज भी करते हैं, जो भी करते हैं, कमेंट करते हैं ना, वो मेरी मदद करता है।